हेलो, गुड मॉर्निंग, नमस्कार प्यारे बच्चों, स्वागत है आपका अपने यूट्यूब चैनल Sharma's EduTech में। तो जो भी इस चैनल पर नए हैं, चैनल को लाइक शेयर और सब्सक्राइब जरूर कर दें एंड, uh, बेल आइकन को प्रेस कर दें ताकि वीडियो की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल सके। तो हम कर रहे हैं ncert class 5th का math magic का चैप्टर नंबर 1 है the fish tale. Last video में जो है हमने इसका पेज नंबर 13 एंड 14 के सम सॉल्व किए थे, तो उसी सीरीज़ को आज कंटिन्यू करते हुए हम इसका पेज नंबर 14 के नेक्स्ट पार्ट के क्वेश्चंस करेंगे। तो इसका जो क्वेश्चन है आपके ये Florima, let us first calculate for 6 KG of fresh fish. Florima जो होती है कि सबसे पहले जो कैलकुलेट करेंगे 6 केजी ऑफ फ्रेश फिश। इसमें क्या आता है कि we buy, uh, fresh fish for rupees 15 पर केजी, कि हम जो है फ्रेश फिश जो है रुपीज़ 15 पर केजी के सबसे बाय करेंगे, खरीदेंगे, and we sell dried fish for rupees 70 पर केजी, और जो ड्राइड फिश होंगी उनको हम जो है 70 रुपीज़ पर केजी के हिसाब से सेल करेंगे, बेचेंगे। तो क्वेश्चन कहता है कि we dry 6 KG fresh fish to get dash KG dried fish, कि जो इसको जो है कैसे सॉल्व करेंगे, यहाँ पे देखिए हम आपको सॉल्व करके बताएंगे। ये क्वेश्चन नंबर 4 है पेज नंबर 14 का। We dry 6 KG fresh fish to get 2 KG dried fish. ये आपको यहाँ पर क्या था, यहाँ पे आपको ये फिलअप था भरने के लिए 2 केजी करना था। ये देखिए कहाँ से आया है, कैसे है कि 1/3 ऑफ 6 केजी आया है, ठीक है। 1/3 करेंगे ना हम 6 केजी का तो आता है हमारा 2, ठीक है। यानी, अ, 1 बाई 3 मल्टीप्लाई बाई 6, ऑफ का मतलब मल्टीप्लाई, ठीक है, ऑफ का मतलब क्या होता है मल्टीप्लाई, तो 3 1 द 3, 3 2 द 6 क्या आ गया 2, ठीक है। तो ये आपका जो है यहाँ पे 2 आ गया है, तो यहाँ पे लिख दिया हमने 2 के जी ड्राइड फिश। नेक्स्ट इसका जो है आपका क्वेश्चन है यहाँ पे देखिए, for 6 KG fresh fish we have to pay 6 multiply by dash is equal to rupees 90, कि जो 6 केजी के लिए जो है फ्रेश फिश के जी के लिए जो है हमें कितना पे करना पड़ेगा, कि 6 multiply by is equal to rupees 90 है। तो हमें पता है कि फ्रेश फिश पर केजी का प्राइस कितना है, 15 है, तो हम कुछ क्या करेंगे यहाँ पे 6 को 15 से मल्टीप्लाई करेंगे। देखिए यहाँ पे for 6 KG fresh fish we have to pay 6 multiply by rupees 15 is equal to rupees 90। चाहे तो आप इसको जो है क्रॉस चेक कर सकते हैं। कैसे कर सकते हैं आप, यहाँ पे आप इसको मल्टीप्लाई कर सकते हैं, fifteen, fifteen multiply by 6, six five the thirty, three, six one the six, six three, six में थ्री प्लस किए तो नाइन, क्या आ गया आपका ये 90 रुपीज़। क्लियर स्टूडेंट्स, इसका जो है नेक्स्ट क्वेश्चन है, we sell 2 KG dried fish and get, बोलता है कि हम जो 2 केजी ड्राइड फिश जो है वो सेल करेंगे, बेचेंगे, एंड गेट कितना प्राप्त करेंगे, बोलता है कि 2 multiply by is my, um, dash लगा, 2 multiply by my dash is equal to rupees 90, यानी तो हम क्या करेंगे यहाँ पे ड्राइड फिश की सेल करने की 1 किलो की प्राइस कितना है, रुपीज़ 70 पर केजी है, तो 2 को हम किससे मल्टीप्लाई करेंगे यहाँ पे 70 से करेंगे। देखिए यहाँ पे we sell, uh, we will sell 2 KG dried fish, we get 2 is equal to rupees 70, हमें दी हो ना, तो हम क्या करेंगे 70 मल्टीप्लाई बाई 2, 2 0 0 2 7 द 14, ये आ गया हमारा रुपीज़ 140, ठीक है, 140। क्लियर। नेक्स्ट इसका जो क्वेश्चन है तो कहता है ये आगे, सो इफ वी ड्राई, यहाँ पे आपको कहता है so if we dry 6 KG fresh fish we will earn dash minus 90 is equal to rupees dash, कि यदि हम जो हैं बोलता है यदि, इसलिए यदि हम ड्राई 6 केजी फ्रेश फिश से जो है कितना अर्न करेंगे, कितना प्राप्त करेंगे वो, तो माइनस नाइन्टी दिया है यहाँ पे, ये, ये वाला हमने फाइंड करना है और ये वाला फाइंड करना है। देखिए कैसे करना है इसको, सो इफ़ वी वही सेम हमने जो है ये लिखा, so if we dry six K G fresh fish we will earn, तो ये आपका नाइन्टी रुपीज़ हमें दिया हुआ था, है ना, ये तो दिया है, ये वाला और ये वाला हमने फाइंड करने को दिया था, ठीक है। तो कैसे किया हमने इसको फाइंड, कैसे किया, देखिए ये हमारा क्या आया है ड्राइड फिश, हमारा जो ड्राइड फिश है तो इससे हमने कितना अर्न किया है, वन फोर्टी अर्न किया है, और फ्रेश फिश से नाइन्टी रुपीज़, तो नाइन्टी हमें दिया हुआ है, नाइन्टी में से कितना माइनस करना हमने, वन फोर्टी तो करना है, इन दोनों को ही, ये और दोनों को बेच के जो आएगा वही तो अर्न होगा। तो हमने टोटल कितना किया वन फोर्टी, ये जो है ड्राई फिश का माइनस करना है ये फ्रेश फिश वाले से, तो वन फोर्टी माइनस नाइन्टी करते हैं तो हमारा क्या आ जाता है रुपीज़ फिफ्टी। ये आपने वन फोर्टी में से नाइन्टी माइनस किया, जीरो यहाँ पे बन गया ये थर्टीन, ठीक है, तो जीरो यहाँ पे बन गया, वेट अ सेकेंड, यहाँ पे ये आपका जीरो और यहाँ पे बन गया ये फोर्टीन, तो फोर्टीन में से जब आपका नाइन माइनस करते हैं यहाँ पे क्या आ जाएगा आपका फाइव जीरो, ठीक है, तो ये आ गया rupees fifty. Now next question इसका पार्ट है कि what if we dry six thousand K G we can earn dash rupees dash multiply by one thousand in one month. कि बोलता है कि यदि हम जो सिक्स के G dry fish we if we dry six K G fish करते हैं तो हम कितना अर्न करेंगे, माइनस वन थाउजेंड मल्टीप्लाई करके इन वन मंथ में। देखिए कैसे करना है इसको। तो हमें टोटल हमने अर्न कितना किया, रुपीज़ फिफ्टी अर्न किया है ना, ये इसी के बेस पे आगे क्वेश्चन चल रहा है कि हमने रुपीज़ फिफ्टी अर्न किया हुआ, तो if what if we dry six thousand K G we can earn, तो हम हम ये दिए हो वन थाउजेंड मल्टीप्लाई करने का हमने फाइंड करना था, तो हमने क्या किया, हमने ये फिफ्टी को वन थाउजेंड से मल्टीप्लाई, तो यहाँ पे देखिए one thousand multiply by fifty, zero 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 one zero zero five zero five zero zero five zero zero one five one the five, ये आ गया आपका फिफ्टी थाउजेंड। तो इन वन मंथ हम कितना करेंगे, फिफ्टी थाउजेंड अर्न करेंगे। नाउ क्लियर स्टूडेंट्स, तो इसका जो है नेक्स्ट ये आपका पेज नंबर फिफ्टीन है। The they are all very happy with this plan, तो ये सभी जो है इस प्लान से बहुत खुश होते हैं। The group can make profits and each woman woman can get a salary for the work she does. तो जो ग्रुप है वो प्रॉफिट अर्न करता है और जो उसकी ग्रुप की वुमेन है वो सैलरी प्राप्त करती हैं जो भी उन्होंने काम किया है। तो आगे क्या है, Jhansi I found that for six thousand K G fish we would need one fifteen hundred K G salt every month. मतलब कि मुझे जो है सिक्स थाउजेंड के जी फिश प्राप्त होती हैं, मिलती हैं, तो मुझे जो है पंद्रह सौ के जी साल्ट की ज़रूरत होगी हर महीने, और इसकी its price is rupees two पर के जी, और इसकी जो है पर के जी एक किलो की कीमत जो है वो दो रुपये है, ठीक है, और ज़रूरत कितनी है पंद्रह सौ रुपये की। तो फिर ये कहता है कि मंथली कॉस्ट, ठीक है, इसका फर्स्ट पार्ट है आपका साल्ट फिफ्टीन थाउजेंड फिफ्टीन हंड्रेड, ठीक है, one thousand five hundred multiply by two, तो कितना आएगा, सिंपल है बहुत, आपने क्या करना है यहाँ पर monthly cost salt fifteen hundred multiply by rupees two, तो फिफ्टीन हंड्रेड को हम जब टू से मल्टीप्लाई करेंगे, two zero zero two zero zero two five the ten one two one the one और टू वन थ्री, ये आ गया आपका थ्री थाउजेंड। तो आंसर में आप लिख सकते हैं यहाँ पे रुपीज़ थ्री थाउजेंड। नेक्स्ट इसका जो है पार्ट बी है क्वेश्चन का, packing and bus charges is equal to rupees three thousand. Packing और बस चार्जेस कितना आता है monthly cost rupees three thousand आती है। तो so the total monthly cost of drying and fish selling the fish, तो टोटल मंथली कॉस्ट कितनी आएगी फिश सेल फिशेस को सेल और ड्राई करने में, वो हमने निकालनी है।
तो इसको कैसे करना है देखिए, पार्ट बी है, पैकिंग एंड बस चार्जेस कितना है rupees three thousand. So the total monthly cost of drying and packing the fish is equal to rupees six thousand, ठीक है, सिक्स थाउजेंड ही है ना। यहाँ पे देखिए ये बोला ना इन्होंने यहाँ पे, सो मतलब टोटल ये क्योंकि टोटल कितनी है सिक्स थाउजेंड के जी है, तो ये हमने यहाँ पे किया सिक्स थाउजेंड दे अर्न रुपीज़, तो हमने क्या करना है फिफ्टी थाउजेंड जो हमें अर्न हुआ था पीछे, हमने जब ये क्वेश्चन सॉल्व किया था ना, हमने फिफ्टी हमारा आया था, फिफ्टी को जो है वन थाउजेंड से मल्टीप्लाई किया, फिर नंबर फोर्टीन का सब सॉल्व किया, वही आगे कंटिन्यू है। तो फिफ्टी थाउजेंड में से जो है ये सिक्स थाउजेंड हमने माइनस कर दिया। जब हम इसको माइनस करेंगे तो हमारा आएगा rupees forty four thousand per month. फिर आगे कहते हैं Fazila that sounds very good, our calculation tells that every month our bank will earn rupees forty four thousand, check to see if you also get the same answer. बोलते कि वो एक मतलब कैलकुलेशन करती हैं, फजीला कहती है कि हम, हम जो हमारी जो कैलकुलेशन उसके हिसाब से जो है हमारा बैंक जो है हर महीने फोर्टी फोर थाउजेंड जो है अर्न करेगा। आप भी बोला अपना आंसर जो है चेक कीजिए कि आपका आंसर भी फोर्टी फोर थाउजेंड आता है। तो हाँ हमने बोला देयर आंसर इज करेक्ट, क्योंकि हमारा भी आंसर क्या आ रहा है फोर्टी फोर थाउजेंड। चाहे तो आप जो है यहाँ पर फिफ्टी थाउजेंड और माइनस सिक्स थाउजेंड कर सकते हैं, जीरो उसमें से जीरो जीरो, यहाँ पे आया आपका टेन, यहाँ बचा फोर, टेन में से फोर के तो सिक्स गया तो आपका बचा फोर, ये आ गया नीचे फोर, फोर्टी फोर थाउजेंड। हमारा आंसर भी क्या है करेक्ट है। तो ये थे आपके जो क्वेश्चन थे। आई होप ये आपको क्वेश्चन जो है अच्छे से क्लियर हो गए होंगे। और इसी के साथ हमारा जो चैप्टर नंबर वन है the fish tale जो है मैथमेटिक्स का कंप्लीट होता है। अब हम जो है आपसे नेक्स्ट चैप्टर के साथ मिलेंगे। आप वीडियो को अंत तक देखिएगा और अपनी वैल्यूएबल फीडबैक्स आप कमेंट सेक्शन में जरूर दीजिएगा कि आपको वीडियो कैसा लगा, ठीक है। तभी हमारी मेहनत रंग लाती है। और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा और सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। तो thank you, thanks for watching.